Hello and welcome to loveneesh sirkiclass. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 23 जो कि कक्षा छठी के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है सामाजिक विज्ञान के भूगोल विषय से। और आज इसमें हम जिस उप विषय पर चर्चा करेंगे वो है देशांतरऔरसमय। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। तो देखिए आज की जो worksheet है ना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, आप इसको लास्ट तक देखना, क्योंकि अगर आपको आज ये पॉइंट समझ में आ गया, ये टॉपिक समझ में आ गया, तो आपको आगे नाइन्थ में भी जब आप जाएंगे तो यही टॉपिक आता है, आपको इसकी समझ पहले से ही हो जाएगी। और ये हमारी अपनी जानकारी के लिए भी होनी चाहिए कि हम अलग-अलग समय हर देश में क्यों सेट करते हैं। तो चलिए देखते हैं और समझते हैं। जैसा पिछली बार मैंने worksheet में बताया था कि ये जो देशांतर लाइन, देशांतर रेखाएं होती हैं, ये जो खड़ी रेखाएं होती हैं ना, ये सारी क्या हैं, देशांतर रेखाएं। ये हमें समय निर्धारित करने में सहायता करते हैं, यानी हर कंट्री का टाइम क्या होगा ये वो डिसाइड करने के लिए हमें बताती हैं, हमें हेल्प करती हैं। अब जैसे कि हमने भूमध्य रेखा जीरो डिग्री मानी थी, ऐसे ही पृथ्वी पर एक ऐसा पॉइंट हमने रख दिया, एक काल्पनिक रेखा हमने ऐसे रख दी जो कि जीरो डिग्री देशांतर हुई। जैसे आप यहां पर इस रेखा को देख रहे हैं, ये जो रेखा है, मान लीजिए हमने इसको जीरो डिग्री रेखा मान ली, कौन सी, जीरो डिग्री देशांतर। जैसे जीरो डिग्री अक्षांश भूमध्य रेखा थी, ये जीरो डिग्री देशांतर है। और इसका नाम हमने रख दिया, नाम क्यों रख दिया, क्योंकि ये लंदन के ग्रीनिच शहर से निकल रही है। ऐसा हम मानते हैं कि वहां पर इस समय जो सूर्य है वो बिल्कुल अपनी उच्चतम स्थिति पर है और दोपहर हो रही है। ठीक है, तो हमने यहाँ पर मान लिया कि यहाँ पर दोपहर के बारह बजे हैं, बारह बजे दोपहर। मैं यहीं थोड़ा थोड़ा सा लिख रहा हूं। अब देखो, ये जो जीरो डिग्री वाली देशांतर है ये पृथ्वी को दो भागों में बांटती है। इसको हम क्या कहते हैं, पूर्वी गोलार्ध, और इसको हम कहते हैं पश्चिमी गोलार्ध। क्या कहते हैं, पश्चिमी गोलार्ध। जैसे हमने उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध किया था, वो भूमध्य रेखा बांटती है, ऐसे ये जीरो डिग्री देशांतर भी पृथ्वी को दो हिस्सों में बांटती है, एक पूर्वी गोलार्ध यानी आधा गोला पूर्व की तरफ और ये पश्चिमी गोलार्ध। अब जो देश इस देशांतर से, ग्रीनिच रेखा से पूर्व की तरफ है, वो तो रहेंगे समय में हमेशा आगे, और जो इसके पश्चिम की तरफ हैं, जीरो डिग्री से पश्चिम की तरफ हैं, वो देश समय में हमसे पीछे रहेंगे, मतलब उस जीरो डिग्री से पीछे रहेंगे, यानी उनमें टाइम कम होगा। याद रखना ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। जो पूर्व की साइड है वहां पर टाइम ज्यादा होगा और जो पश्चिम की साइड है वहां टाइम कम होगा। इतनी आपने बात समझ ली है। अब हम इसको आगे समझते हैं और इसको हम प्रमुख याम्योत्तर भी कहते हैं। इसका एक अन्य नाम क्या है? प्रमुख याम्योत्तर। मैं यहां लिख दूं प्रमुख याम्योत्तर रेखा, क्योंकि इससे पूरी दुनिया का टाइम सेट होता है। ऐसे ही हमारे भारत का टाइम भी सेट होता है। ठीक है, चलिए अब आगे समझते हैं। दिए गए मानचित्र को देखिए और प्रमुख याम्योत्तर को पहचानिए, जैसा मैंने आपको बता दिया जो जीरो डिग्री वाली लाइन है। दोपहर में ग्रीनिच पर स्थित प्रमुख याम्योत्तर पर सूर्य जिस समय सबसे ऊंचे बिंदु पर होगा उस समय याम्योत्तर पर स्थित सभी स्थानों पर दोपहर होगी, यानी कितने बजेंगे? दोपहर के बारह, बारह बजे दोपहर। वहां पे टाइम क्या हो रहा होगा? बारह बजे दोपहर के। फिर इसके बाद है कि चूंकि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर चक्कर लगाती है, अतः वे स्थान जो ग्रीनिच के पूर्व में हैं उनका समय ग्रीनिच समय से आगे होगा, जैसे मैंने समझाया, और जो पश्चिम में है उनका समय पीछे होगा। अब हम इस टाइम की कैलकुलेशन करना सीखेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको समझ में आ गया तो आपकी ये समस्या बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी कि इस समय मान लीजिए हमारे यहाँ पर जो भी समय है और अमेरिका में कितने बज रहे होंगे, तो हम तुरंत चुटकियों में निकाल सकते हैं। समय के अंतर की दर गणना निम्नलिखित विधि से की जा सकती है, यानी कैसे कैलकुलेट करते हैं। देखो, पृथ्वी लगभग 24 घंटे में अपने अक्ष पर 360 डिग्री घूमती है। इसका अर्थ है कि वह एक घंटे में 15 डिग्री घूमेगी और 4 मिनट में 1 डिग्री घूमेगी, जिसकी कैलकुलेशन यहां पर है। इतना याद रखना, जब भी पृथ्वी 0 डिग्री से 1 डिग्री की तरफ आती है तो उसको इतनी देर में 4 मिनट लग जाते हैं। इस प्रकार जब ग्रीनिच में दोपहर के 12 बजते हैं तब ग्रीनिच से पूर्व 15 डिग्री पर, 15 डिग्री पूर्व पर, तो पंद्रह, 15 को हम किससे गुना करेंगे? 4 से गुना करेंगे, मतलब आया 60 मिनट, यानी 1 घंटा। तो अगर हम पूर्व की तरफ जाएंगे तो ग्रीनिच समय से 1 घंटा आगे होगा, यानी दोपहर का वहां 1 बज जाएगा। और ग्रीनिच से 15 डिग्री पश्चिम की तरफ जाएंगे तो 1 घंटा पीछे होगा, यानी वहां पर 12 नहीं सुबह के 11 बजे होंगे। तो भाई देखो, सीधी सी बात है कि हमें यह पता है कि 1 डिग्री जब 0 से 1 डिग्री पर आए 4 मिनट बीत गए, जब 2 डिग्री पर सूर्य दिखाई दिया तब तक आठ मिनट बीत गए। तीन डिग्री पर आए तो बारह मिनट। इस तरह से चार चार मिनट आप ऐड करते जाओगे या गुणा करते जाओगे। तो अगर ये एग्जाम्पल बताया कि अगर हम पंद्रह डिग्री पूर्व की तरफ जा रहे हैं तो समय आगे होगा, यानी पंद्रह चौके साठ मिनट यानी एक घंटा। तो वहां पर उस समय जो पंद्रह डिग्री पर जितने भी देश होंगे वहां पर दोपहर का एक बजेगा। और अगर हम पंद्रह डिग्री पीछे जाएं यानी पश्चिम की तरफ जाएं तो वहां पर एक घंटा कम होगा, क्योंकि मैंने बताया था जब पश्चिम की तरफ जाते हैं तो समय कम होता है, तो वहां बारह न बज के दोपहर के ग्यारह बजेंगे। अब आपको समझ में आया, जीरो डिग्री पर बारह, पंद्रह डिग्री पश्चिम की तरफ ग्यारह और पंद्रह डिग्री पूर्व की तरफ एक बज रहा होगा दोपहर का। तो इस तरह से हम टाइम कैलकुलेट करते हैं। अब आपको समझ में आया। अब बहुत आसान से प्रश्न। पहला प्रश्न है कि जब ग्रीनिच पर दोपहर के बारह बजे हों तब एक सौ अस्सी डिग्री पर समय की गणना कीजिए। तो देखो, यदि जीरो डिग्री से पूर्व को 180 देशांतर पार करेंगे तो 12 घंटे जोड़ने पड़ेंगे। इसी प्रकार अगर जीरो डिग्री देशांतर से पश्चिम को एक सौ अस्सी देशांतर पार करेंगे तो 12 घंटे घटाने पड़ेंगे, अर्थात वहां रात के 12 बजेंगे। कैसे बजेंगे देखो, जैसे हमने बताया आपको कि अगर हम चार मिनट लगते हैं एक डिग्री पार करने में, तो 180 को जब आप चार से गुना करोगे तो कितना आएगा, 720। 720 आया। तो 720 को जब हम घंटे में डिवाइड करेंगे, ठीक है, 720 मिनट आ गया ये। अब इसको घंटे में जब आप करोगे तो क्या करोगे, 720 को किससे, 60 से भाग करोगे तो ये आ जाएंगे 12 घंटे। ठीक, तो अब देखो अगर जब 12 घंटे आ जाएंगे तो अगर 12 बजेंगे, दोपहर के 12 बजेंगे तो 180 डिग्री पर 12 घंटे और आ गई, यानी कि रात के 12 बज रहे होंगे। अब आप अगर पूर्व की तरफ जाओगे तो अगले दिन के बजेंगे और पश्चिम की तरफ जाओगे तो पिछले दिन के रात के 12 बजेंगे, लेकिन बजेंगे रात के 12 ही। ठीक है, अब दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है कि जब भारत में शाम के साढ़े पांच बजते हैं तब लंदन में दोपहर के बारह क्यों बजते हैं? देखिए, पृथ्वी चार मिनट में एक डिग्री घूमती है, ये तो हमने पहले ही पता लगा लिया था। इस प्रकार यदि भारत ग्रीनिच के पूर्व में इतने बयासी डिग्री ईस्ट पर स्थित है, जो हमारे देश की देशांतर रेखा है ना जिसपे टाइम सेट हो रखा है वो है बयासी डिग्री ईस्ट, तो हम बयासी पॉइंट तीस डिग्री ईस्ट को चार से गुणा करेंगे जो कि कितना आएगा, तीन सौ तीस मिनट, या घंटे में डिवाइड करोगे तो पांच घंटे तीस मिनट होगा। इसलिए भारत में समय लंदन से पांच घंटे अट्ठाईस मिनट आगे है, क्योंकि भारत ग्रीनिच के पूर्व में है, तो जो पूर्व में होता है वो ऐड किया जाता है, टाइम ऐड किया जाता है, इसलिए। तो हमने टेलीग्राम ऐप पर भी अपना चैनल loveneesh sirkiclass बनाया है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां से आप हमारे चैनल के साथ जुड़िए और सारे लिंक्स आपको एक साथ मिल जाएंगे। तो ये तो थी आज की worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर नए हैं ना तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और लेकिन याद रखिएगा, घर से बाहर निकलते समय मास्क अवश्य लगाएं और जब भी आपकी बारी आए कोरोना का टीकाकरण जरूर करवाएं, क्योंकि कोरोना को हराना है और जिंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ बहुत बहुत।